नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आप ही के यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, हम लोग यहाँ डिस्कशन करने वाले हैं अबाउट ICICI Bank के बारे में, because ICICI Bank ने अपना आज क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस किया। तो चेक करेंगे रिजल्ट कैसा आया, साथ ही साथ क्या मार्केट एस्टिमेट को रिजल्ट ने मीट किया कि नहीं किया, इन सभी चीजों को चेक किया जाएगा। देख सकते हैं रिजल्ट आपके सामने में है। जो भी नंबर डिस्कशन करेंगे आपका रहेगा करोड़ में, कंपेरिजन जो होगा ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस में कंपेरिजन किया जाएगा। आ, ये देख सकते हैं रिजल्ट है। आ, ये आपका लास्ट ईयर का रिजल्ट है दो हज़ार टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का। ये कंपनी ने आज रिजल्ट अनाउंस किया, ये आपका प्रीवियस क्वार्टर का रिजल्ट है। एंड चूंकि बैंक है तो सबसे पहला चीज जानना है कि ये जो ये इन्होंने जो अर्न किया, जैसे इंटरेस्ट अर्न, कैसे कैसे interest discount, interest income investment सबको जोड़ने का देखिए इंटरेस्ट अर्न है तो कितना देख सकते देख सकते हैं यहाँ पर देखने को मिल रहा है forty six thousand three twenty five का अभी आया, लास्ट ईयर था thirty eight thousand nine thirty eight. तो इंटरेस्ट अर्न में साल दर साल में अच्छा खासा उछाल है। क्वार्टरली बेसिस में forty four thousand five eighty one से बढ़कर के forty six thousand three twenty five हो गया। यहाँ भी देख सकते हैं शानदार उछाल देखने को मिल रहा है ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस में। अब देखिए सबको यहाँ पर जोड़ दीजिएगा, इंटरेस्ट अर्न्ड, अदर इनकम सबको जोड़िएगा तो बन जाएगा टोटल इनकम, जो कि अभी आ रहा है seventy two thousand nine forty two का यहाँ पर देखने को मिल रहा है। लास्ट ईयर था fifty seven thousand two ninety two. साल दर साल में चेक कीजिएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं ट्वेंटी सेवन, सत्ताईस परसेंट का उछाल देखने को मिल रहा है। क्वार्टरली बेसिस में sixty seven thousand two seventy से बढ़कर के seventy two thousand nine forty हो गया। यहाँ भी आठ परसेंट का, एट परसेंट का उछाल देखने को मिल रहा है। अब देखिए इस इनकम को जनरेट करने में कितना खर्च हुआ, एक्सपेंस क्या है, तो फिफ्टी थ्री थाउजेंड सिक्सटी फोर का भी बताया जा रहा है। लास्ट ईयर था फोर्टी वन थाउजेंड, साल दर साल में एक्सपेंस यानी खर्च भी अच्छा खासा बढ़ा है। एंड क्वार्टरली बेसिस में forty nine thousand one ninety two से बढ़कर के फिफ्टी थ्री, यानी एक्सपेंस अभी तक का हाईएस्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इस इनकम को एक्सपेंस से माइनस कीजिए तो आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ जाएगा before provision, before provision, provision करने से पहले ये आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 19,878 का भी है, लास्ट ईयर था 15,473। तो साल दर साल में अच्छा खासा उछाल है प्रॉफिट में भी, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में। एंड क्वार्टरली बेसिस में 18,077 से बढ़कर के 19,878। अभी तक तो रिजल्ट बहुत शानदार देखने को मिल रहा है। अब देखिए इसमें प्रोविजन को माइनस करेंगे। प्रोविजन वो पैसा होता है जो कंपनी बैंक को लगता है कि वो रिस्की पैसा है, डूब सकता है, ऐसे पैसा को वो अलग रखती है। तो देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है अभी कितना किया गया, 1381 का अलग किया जा रहा है, देख सकते हैं। लास्ट ईयर था 649। तो प्रोविजनिंग में देख सकते हैं अच्छा खासा उछाल देखने को मिल रहा है, जो कि नेगेटिव हो गया है बैंक के लिए। यहाँ पर क्वार्टरली बेसिस में थर्टीन वन थाउजेंड थ्री फिफ्टीन से बढ़कर के वन थाउजेंड थ्री, यानी ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस से प्रोविजनल, प्रोविजनिंग जो रहता है वो बढ़कर आ रहा है, जो कि नेगेटिव हो गया है यहाँ पर। अब इस ऑपरेटिंग प्रॉफिट में अब प्रोविजनिंग को माइनस कीजिए, टैक्स को माइनस कीजिए, तो सब कुछ माइनस करने के बाद आपका आ जा रहा है नेट प्रॉफिट, वो कि वो आ रहा है आपका 12,947 का भी बताया जा रहा है। लास्ट ईयर था 10,896। अगर चेक कीजिएगा साल दर साल में लगभग नाइनटीन परसेंट, उन्नीस परसेंट का उछाल देखने को मिल रहा है। एंड क्वार्टरली बेसिस 11,695 से बढ़कर के 12,947, यहाँ भी 11% का उछाल देखने को मिल रहा है। ईपीएस को चेक कीजिएगा तो 18.39 का भी है, लास्ट ईयर था 15.57, साल दर साल में देख सकते हैं उछाल है ईपीएस में। क्वार्टरली बेसिस में ईपीएस 16.64 से बढ़कर के 18.39 यहाँ पर देखने को मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं, कंपनी के एनपीए को भी चेक कर लेते हैं। तो देखिए एनपीए जो बताया जा रहा है, आ, देख सकते हैं यहाँ पर एनपीए, ग्रॉस एनपीए को पहले चेक करेंगे। देखिए ग्रॉस एनपीए यहाँ पर बताया जा रहा है परसेंटेज के टर्म में का भी आया, लास्ट ईयर था 2.48, यानी कि एसेट क्वालिटी में अच्छा खासा सुधार है। एनपीए गिर कर आ रहा है, तो साल दर साल में गिरावट अच्छा है। क्वार्टरली बेसिस 2.15 से गिर करके 1.97, तो एसेट क्वालिटी में सुधार देखने को मिला ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस में। Percent of net non performing asset percentage के टर्म में चेक करेंगे तो 0.42 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 0.43, इसमें भी गिरावट है हल्का सा। एंड क्वार्टरली बेसिस में भी देख सकते हैं यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है, तो एसेट क्वालिटी में सुधार है। सब आगे बढ़ते हैं, इस इनका नेट इंटरेस्ट इनकम को भी चेक करेंगे एंड प्लस मार्जिन को चेक करेंगे, मार्केट एस्टिमेट को मीट किया कि इनका, इन सभी चीजों को चेक किया जाएगा। देखिए नेट इंटरेस्ट इनकम को चेक करेंगे तो वो इंक्रीज किया है, बढ़कर आ रहा है 9.5% year on year basis to 20,048 के यहाँ पर देखने को मिला net interest income. Net interest margin में यहाँ पर देखिए गिरावट देखने को मिल रही है, पहले था 4.36, यहाँ पर वो गिर करके हो गया 4.27। तो यहाँ पर दो चीजें नेगेटिव यहाँ पर देखने को मिली, एक तो हो गया प्रोविजनिंग बढ़कर आना, दूसरा नेट नेट इंटरेस्ट मार्जिन रहता है उसमें डिप देखने को मिल रहा था। दो चीजें यहाँ पर नेगेटिव देखने को अभी मिल रही है। आगे बढ़ते हैं, तो देख सकते हैं प्रोविजनिंग जो रहता है वो भी इंक्रीज किया है, बढ़कर आ रहा है 1233 का बताया जा रहा है, लास्ट था वो 583, तो 583 से बढ़कर के 120, 1233 हो गया। एंड इसके अलावा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ग्रो किया 14.5% टू 11,746 यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब आगे बढ़ते हैं, क्या इस रिजल्ट ने मार्केट एस्टिमेट को मीट किया कि नहीं किया। यहाँ बताया जा रहा है कि ICICI bank quarter two net profit jumps 14% on year on year to 11,746, beats street estimate. तो प्रॉफिट के मामले में इसने बीट किया है। आगे बढ़ते हैं, रेवेन्यू के मामले में क्या बीट की किया कि नहीं किया, जरा उसको चेक कर लेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं अभी जो अभी आया है रेवेन्यू हम लोगों का 20,048 करोड़, एक्सपेक्टेशन था देख सकते हैं वो था 20,845 का, सो मिस किया है मनी कंट्रोल पूल का जो एवरेज था उसको इसने मीट नहीं किया रेवेन्यू के टर्म में। देख सकते हैं इसी चीज को टैबलेट फॉर्म में यहाँ बताया गया है, पूरे ब्रोकरेज का चेक कीजिएगा, एमके ग्लोबल, शेयर खान, एक्सिस सिक्योरिटी, ये सिक्योरिटी सबका चेक कीजिएगा। तो एवरेज यहाँ पर रेवेन्यू के टर्म्स में एनआईए जो रहता है 20,845 का आया कितना 20,048 आया, तो रेवेन्यू के टर्म में मीट नहीं किया है, देख सकते हैं। एंड प्रॉफिट के टर्म में चेक कीजिएगा तो आया है 11,746, एक्सपेक्टेशन था 10,989, तो प्रॉफिट के टर्म में मीट किया है। तो देख सकते हैं रेवेन्यू के टर्म्स में मीट नहीं किया है एंड प्रॉफिट के टर्म में मीट किया है। साथ ही साथ प्रोविजनिंग जो रहता है वो बढ़कर आ रहा है जो कि नेगेटिव हो गया, एंड साथ ही साथ मार्जिन में भी डिप देखने को मिला। तो बहुत सारी चीजें नेगेटिव है, बहुत सारी चीजें पॉजिटिव देखने को मिली है, तो मिला जुला सा मिक्स काइंड ऑफ रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिला। सब कुछ डिपेंड करेगा मार्केट के मूड माहौल के ऊपर में। सो ये था complete regarding ICICI bank result. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.